नमस्कार, आज बात करते हैं हरियाणा की राजनीति में चल रही बड़ी खबर की। कल एक सितंबर को भाजपा नेता rao narbir बादशाहपुर के साउथ सिटी टू में जनसभा करते हैं और पूरी तरह से बगावती तेवर दिखाते हैं। rao narbir साफ तौर पर कहते हैं कि निर्दलीय चुनाव नहीं लड़ूंगा, पार्टी दो ही है, एक भाजपा और एक कांग्रेस। अगर एक पार्टी टिकट नहीं देगी तो दूसरी पार्टी से चुनाव लड़ूंगा। इसका मतलब उन्होंने साफ तौर पर कांग्रेस में जाने के संकेत दिए हैं और जो उनके तेवर थे वो एक बार फिर कड़े तेवर उन्होंने दिखाए हैं। उन्हीं सब मुद्दों पर हम बात करेंगे। हमारे साथ चर्चा में जुड़ चुके एनजेपी के प्रधान संपादक mahesh kumar vaid, इनसे जानते हैं कि इस पूरे घटनाक्रम को किस दृष्टि से देखते हैं। बताइए सर।
कोमल, कल की सभा में आप भी मौजूद थी, मैं भी मौजूद था। rao narbir सिंह के जो तेवर है उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि उन्हें भारतीय जनता पार्टी से टिकट की उम्मीद कम हो गई है, लेकिन वह अभी भी भारतीय जनता पार्टी को एक तरह से चेतावनी दे रहे हैं सीधे तौर पर कि वही एक ऐसे शख्स हैं जो बादशाहपुर से चुनाव जीत सकते हैं आसानी से। भारतीय जनता पार्टी को बिना नानू करके उनको टिकट दे देनी चाहिए और अगर भारतीय जनता पार्टी ऐसा नहीं करती है तो उनके पास कांग्रेस में जाने के रास्ते खुले हुए हैं और रास्ते खुले हुए ही नहीं हैं, कांग्रेस उन्हें टिकट देने के लिए तैयार है। आपने उनकी भाषा शैली देखी होगी, वो बिल्कुल इसी ढंग से कह रहे हैं कि इधर टिकट नहीं तो उधर टिकट, मतलब निर्दलीय चुनाव नहीं लड़ूंगा, तो बहुत डंके की चोट वह कह रहे हैं, कोई छुपा कर नहीं कह रहे हैं। इसका मतलब कांग्रेस में कहीं ना कहीं उनकी बात चल रही है, कांग्रेस में उनकी कहीं ना कहीं बात बन चुकी है, लेकिन वे चाहते हैं कि उन पर, क्योंकि वे बार बार दल बदल का जो उन पर पहले ही ठप्पा लगा हुआ है, वे चाहते हैं कि उन पर एक दल बदल का ठप्पा नहीं लगे और वह भारतीय जनता पार्टी में बने रहे और भारतीय जनता पार्टी उन्हें टिकट दे दे, वह ऐसा चाहते हैं। तो कल का उनका सीधा संकेत यही था कि भारतीय जनता पार्टी दबाव में आकर के उनकी टिकट पर कैंची चला सकती है, ऐसी भूल न करें, भूल करेगी तो उनके पास कांग्रेस में जाने का विकल्प है। यही कल की बैठक का संदेश था।
उनकी टिकट पर कैंची चलने का जो दर्द था वो दो हज़ार उन्नीस वाला भी कल छलका अपने भाषण में वो कहते हैं। इसके अलावा वो एक और बात कहते हैं कि कभी सांसद नाराज रहते हैं तो इस बार कोई नेत्री नाराज है। ये पूरे मुद्दे पर हम आपसे बात करेंगे, आपका जवाब लेंगे कि वो किस नेत्री के बारे में बात कर रहे थे, किसकी तरफ उनका इशारा था। लेकिन उससे पहले दर्शकों को कल के पूरे घटनाक्रम की एक बार मुख्य बातें सुना देते हैं।
जब दो हज़ार उन्नीस में टिकट काट दिया, अब कहते हैं भाई एम पी साहब खिलाफ है, कोई कहता फला वो नेत्री खिलाफ है, वो नेत्री खिलाफ है। मैं आपसे ही पूछने आया हूं भाई, मुझे बताओ कि मैं चुनाव लड़ूं कि नहीं लड़ूं। मैं निर्दलीय चुनाव नहीं लड़ूंगा। दो पार्टी हरियाणा में आज के दिन, एक बीजेपी एक कांग्रेस। भाई एक पार्टी टिकट नहीं देगी, मैं दूसरी से लड़ूंगा, लेकिन आपका आशीर्वाद चाहिए।
कोमल, आपने वीडियो दिखा दी अपने दर्शकों को।
जी।
मैं पहले ही स्पष्ट कर चुका हूं कि rao narbir सिंह का संकेत ये था कि भारतीय जनता पार्टी में उनकी टिकट कट सकती है, इसलिए उनके भीतर दर्द भी था और वे ये संकेत देना चाह रहे थे भाई वह मजबूरी में जाएंगे और मजबूरी में जाएंगे तो कांग्रेस उनके लिए पलक पावड़े बिछाकर तैयार।
हम्म। जी।
तो वो संकेत देना चाह रहे थे कांग्रेस उनके लिए पलक पावड़े बिछाने बिछाकर तैयार बैठी है और उन्हें कांग्रेस में टिकट मिल जाएगी जो है।
हम्म।
तो उनका नेत्री पर जो था कहने का, तो भाजपा में सीनियर लीडर है सुधा यादव, डॉक्टर सुधा यादव है, संसदीय बोर्ड की भी मेंबर हैं और केंद्रीय चुनाव समिति की भी मेंबर है।
सुधार।
सुधा यादव खुद बादशाहपुर से चुनाव लड़ना चाह रही है, लेकिन नरबीर सिंह टस से मस होने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म।
डॉक्टर सुधा यादव ने नारनौल भी अपनी दावेदारी की थी। ऐसा सुनने में आता है कि डॉक्टर सुधा यादव ने राव नर राव इंद्रजीत सिंह से भी मुलाकात की है।
जी।
आ, अंदर खाने क्या बात हुई है तो वो दोनों ही जाने, लेकिन यह है कि डॉक्टर सुधा यादव चाहती थी कि दोनों में से एक जगह वह चुनाव लड़े।
हम्म।
तो अब बादशाहपुर में डॉक्टर सुधा यादव अपनी दावेदारी दिखा रही है, तो उन्हीं को लेकर के rao narbir सिंह कुछ कहना चाह रहे थे। राव इंद्रजीत को लेकर भी वो अपनी बात कहना चाह रहे थे। पुराने किस्से जो उन्होंने सुनाए उनका पीछे यही था।
जी।
लेकिन पहली बार आपने देखा होगा राव इंद्रजीत ने अभी तक कोई ऐसी खबर नहीं आई कि rao narbir सिंह का विरोध किया हो।
हम्म।
rao narbir सिंह का विरोध उन्होंने नहीं किया है। वह अपना नाम कोई दे सकते हैं, लेकिन rao narbir सिंह के नाम पर कोई ऐसा विरोध मुझे नहीं लगता कि उनका विरोध सामने आया होगा। तो rao narbir सिंह जो कांग्रेस में जाने की जो धमकी सी दे रहे हैं, एक तरह से पार्टी बागी तेवर दिखा रहे हैं पार्टी के खिलाफ, उनको राजनीतिक क्षेत्र में, पार्टी के अंदरूनी क्षेत्र में अच्छा नहीं माना जा रहा। rao narbir सिंह अगर थोड़ा सा नरम चलते तो हो सकता है उनकी राह आसान होती। मुझे अब भी थोड़ा सा वो लग रहा है, अब मामला फिफ्टी फिफ्टी का हो गया है। पार्टी rao narbir सिंह को टिकट दे भी सकती है और rao narbir सिंह को झटका भी दे सकती है और rao narbir सिंह को खुली छूट दे सकती है कि तुम जाइए, तुम कांग्रेस में जाने की बात कर रहे थे तो लड़ लीजिए।
अभी आपने बोला कि राव इंद्रजीत ने इस बार उनके टिकट को लेकर कोई विरोध नहीं जताया है, ना ही उन्होंने उनके टिकट पर कोई बात करी है। ऐसा कैसे आप मुमकिन कह रहे हैं कि जो नेता हमेशा राजनीति में एंटी रहे हों वो अब एक दूसरे का विरोध ना कर रहे हों?
देखिए, राव इंद्रजीत अपने नाम उन्होंने बादशाहपुर में दिए हैं, लेकिन नरबीर सिंह के नाम पर मुखर होकर विरोध नहीं किया उन्होंने।
जी।
गुड़गांव और बादशाहपुर सीट पार्टी अपने कैडर के चेहरे को देना चाह रही है, अपने पुराने चेहरों को देना चाह रही है। तो राव इंद्रजीत जानते हैं कि अगर पार्टी अपने स्तर पर निर्णय लेगी तो या तो मनीष को या जवाहर को किसी को टिकट देगी, तो राव इंद्रजीत सोचते हैं कि rao narbir सिंह का विरोध नहीं करके उनसे ठीक वही रहेंगे, rao narbir सिंह ठीक रहेंगे, वो पहले से स्थापित है।
जी। हम्म।
तो उनको लग रहा है rao narbir सिंह के किसी तरह का भविष्य में राजनीतिक खतरा नहीं है। और एक और बड़ा कारण मुझे लग रहा है कि अभी जो चर्चा चल रही है कांग्रेस में सरकार आने की, कांग्रेस की सरकार आने की चर्चाएं चल रही है, rao narbir सिंह अगर कांग्रेस में जाते हैं तो कहीं ना कहीं उनको लगता होगा कि उनको लगता होगा, मुझे नहीं लग रहा है कि वो कांग्रेस की सरकार में जाकर के पावरफुल मंत्री बनेंगे और भाजपा विपक्ष में रह जाएगी।
जी। हम्म। जी। हम्म।
उनकी बेटी अगर चुनाव जीतती है और उनके समर्थक अगर चुनाव जीतते हैं तो उन सबको विपक्ष में रहना पड़ेगा और rao narbir सिंह यहाँ अहिरवाल में चौधर चलाएंगे, कहीं उनके दिमाग में और उनके समर्थकों के दिमाग में ये बात होगी।
जी। हम्म।
लेकिन इस बारे में मेरा कुछ दूसरा दृष्टिकोण है। rao narbir सिंह कह बेशक रहे हों कांग्रेस की, लेकिन बादशाहपुर और गुड़गांव दोनों विधानसभा सीटें मुझे लगता है भाजपा माइंडेड है, वहाँ भाजपा को कमल निशान पर ज़्यादा वोट मिलेंगे, ऐसा मेरा मानना है।
हम्म। जी, अगर हम बादशाहपुर की बात करते हैं, आपने अभी कहा कि वो बीजेपी माइंडेड है। अगर rao narbir जाते हैं वहां तो उनका खुद का भी एक समर्थक दल है, उनके ग्राउंड पे खुद की भी एक पकड़ है, तो उससे कुछ समीकरण बदलेंगे, कांग्रेस के पक्ष में हो सकता है वहां माहौल।
हाँ कोमल, तुम्हारा सवाल बहुत सही है। आप चीज़ों को थोड़ा सा स्पष्ट समझिए। जो है, अगर भारतीय जनता पार्टी के किसी संभावित चेहरे का, चाहे आरती राव हो, चाहे मनीष हो, मनीष यादव हो, चाहे जवाहर यादव हो, या कमल यादव हो, या डॉक्टर सुधा यादव हो, इनका मुकाबला अगर rao narbir सिंह कांग्रेस के कैंडिडेट से हो सीधा, तब टक्कर हो जाए, थोड़ी सी संभावना टक्कर की, थोड़ी सी, ज़्यादा तब भी नहीं है, लेकिन ये थोड़ी सी संभावना भी उस समय खत्म हो जाएगी कि बादशाहपुर में हम देखते हैं कुमुदनी राकेश दौलताबाद, राकेश दौलताबाद की वाइफ, उनका जो है चुनाव मैदान में उतरना लगभग तय माना जा रहा है।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी, राकेश दौलताबाद की वाइफ। हम्म।
अगर कुमुदनी मैदान में उतरती है तो जो कांग्रेस का अब इस समय जो परंपरागत वोट माना जा रहा है, परंपरागत तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन कांग्रेस का एक कोर वोट माना जा रहा है कि जाट कम्युनिटी का वोट, और बादशाहपुर में जाट कम्युनिटी के वोट बहुत ज़्यादा है, तो वो अगर कुमुदनी की तरफ जाते हैं, वो कुमुदनी की तरफ जाते हैं तो कांग्रेस को ही नुकसान पहुंचाएंगे, तो भारतीय जनता पार्टी फिर भी बिल्कुल आसान रास्ते से निकल जाएगी, ऐसा राजनीतिक समीक्षकों का मानना है, मेरा भी यही मानना है।
जी। वो डिवाइड हो जाएगी।
नरबीर सिंह ताकतवर होंगे, उनके पास अपना वोट बैंक ही होगा, लोग भी उन्हें चाहते होंगे, लेकिन कांग्रेस के पक्ष में जब जाट और अनुसूचित जाति का जो समीकरण है ना, वो बादशाहपुर में फिट नहीं बैठ रहा है।
हम्म।
बादशाहपुर में क्योंकि कुमुदनी के पक्ष में जाट कम्युनिटी ऐसा सोचेगी कि उनकी कम्युनिटी की कैंडिडेट विधायक बन सकती है, और यादव कम्युनिटी के दो चेहरे आपस में भिड़ेंगे तो जाट कम्युनिटी का चेहरा वो चुनाव मैदान में बाजी पार ले जाएगा, ऐसा माना जा रहा है।
जी जी।
लेकिन मेरा मानना है कि उस परिस्थिति में जब कुमुदनी मैदान में होगी, rao narbir सिंह एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन कर लेते हैं, एक कल्पना कर लेते हैं, rao narbir सिंह कांग्रेस से हो और भारतीय जनता पार्टी का कोई दूसरा चेहरा हो, डॉक्टर सुधा यादव हो, आरती राव हो, या जो मैंने नाम बनाए जवाहर हो, कमल हो, मनीष यादव हो, इनमें से कोई भी हो, तो भारतीय जनता पार्टी वहाँ भारी पड़ेगी, ऐसा मेरा मानना है।
हम्म हम्म। जी जी। मनीष। हम्म।
कांग्रेस से rao narbir सिंह मैदान में आएंगे तो मुझे लगता है नुकसान होगा उनको।
चलिए, ये मेरा आपसे आज का अंतिम सवाल होगा। अब कितने चांस ऐसे हैं कि नरबीर कांग्रेस में ही जा रहे हैं या भाजपा से उन्हें टिकट मिल सकती है? क्योंकि उन्होंने साफ तौर पर ये नहीं कहा कि मैं कांग्रेस में जा रहा हूँ, उन्होंने संकेत दिए कि एक पार्टी टिकट नहीं देगी तो मैं दूसरी पार्टी से चुनाव लड़ूंगा। तो अभी कुछ चांसेस हैं कि भाजपा उन्हें टिकट दे सकती है।
देखिए कोमल, उनको ये दर्द था कि दो हज़ार उन्नीस में मेरी टिकट क्यों काटी गई, वो यही तो सवाल कर रहे हैं।
हम्म
वो जीत के कैंडिडेट थे और थे भी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी
जो rao narbir की टिकट काट करके भाजपा ने अपना नुकसान किया, उधर विपुल गोयल की टिकट काट करके भाजपा ने अपना नुकसान किया।
हम्म जी
तो अब की बार भी वो यही कह रहे हैं कि भाई ऐसा मत करो, जो किसी के कहने पर टिकट मत काटिए। जो पहली प्राथमिकता rao narbir सिंह की भारतीय जनता पार्टी है, वह नहीं चाहते कि उन पर फिर दल बदल का ठप्पा लगे।
हम्म
जैसा मैंने पहले बताया, तो rao narbir सिंह भारतीय जनता पार्टी की टिकट का इंतजार करेंगे और भारतीय जनता पार्टी से ही वह चुनाव लड़ना चाहेंगे।
जी
लेकिन जब मजबूरी हुई, जब टिकट पर कैंची चलेगी, तो निश्चित रूप से हाथ पांव मारेंगे और कांग्रेस में शायद उनका कांग्रेस में जो है बुलावा है, कांग्रेस में उनकी बात बनी हुई है, इसीलिए इतनी गर्मजोशी के साथ वो बोल रहे हैं।
हम्म
ऐसे तेवर तभी आते हैं जब दोनों हाथों में लड्डू होते हैं। rao narbir सिंह आज कंफर्ट जोन में है, उनके दोनों हाथों में लड्डू हैं, लेकिन मुझे लगता है भाजपा के लड्डू में ज़्यादा मिठास है, भाजपा का लड्डू ज़्यादा ज़्यादा मीठा है। कहीं ऐसा ना हो कि वह एक जंप मारे और जो कांग्रेस का लड्डू है वो उनके लिए कड़वा साबित हो जाए। तो बहुत देख करके चलना होगा, डगर तलवार की धार की तरह है। मजबूरी में rao narbir फैसला लेंगे कांग्रेस में जाने का, अन्यथा नहीं लेंगे, ऐसा मेरा मानना है।
धन्यवाद सर, आपने हमें समय दिया। हमारी बातों से आप समझ चुके होंगे कि rao narbir ने जो बगावती तेवर दिखाए उनके पीछे क्या राजनीतिक समीकरण है। अभी भी अगर देखा जाए तो उनकी पहली प्राथमिकता भाजपा ही है, लेकिन अगर भाजपा उनके टिकट पर कैंची चलाती है तो मजबूरी में उन्हें कांग्रेस का दामन थामना पड़ेगा। ऐसी ही तमाम खबरों के साथ दोबारा फिर हाजिर होंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।